हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपना YouTube channel chemistry point Purnia में। मैं हूं आपके साथ pradeep sir. चलिए आज शुरुआत करते हैं विलयन चैप्टर का महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि आपको एग्जाम में बहुत ही अच्छे लेवल का ये क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछना तय है, इसकी गारंटी है। गारंटी इसलिए है क्योंकि यह बहुत गहरा अध्ययन है, इसमें इसको पूरा देखिएगा। चलिए, और अगर आप हमको फॉलो करना चाहते हैं, अच्छा मटेरियल चाहते हैं, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन आपके लिए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, उजला और पीला फास्फोरस है। ऑप्शन है हमारा अपरूप, समस्थानिक, समहारिक और इनमें से कोई नहीं। हमारा सही आंसर क्या होगा, अपरूप। उजला और पीला फास्फोरस अपरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, निम्न में से, निम्न में से विलयन के लिए कौन अनुसंग गुणधर्म है? अनुसंग गुणधर्म चार होता है, वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन, क्वथनांक का उन्नयन, हिमांक का अवनमन, परासरण दाब। तो चलिए इसमें देखिएगा कौन है, तो है तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर ए, परासरण दाब। आप हमारे वीडियो को सुन, सुन के भी आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, देखिए ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आदर्श विलयन के लिए निम्न में से कौन गुण है? और आदर्श विलयन उसको कहते हैं जो राउल्ट के नियम का पालन करता है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा मेरे शेरों, ए, यह राउल्ट के नियम का पालन करता है वो आदर्श विलयन होगा, जो नहीं करता है अनादर्श विलयन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, पहाड़ों पर जल का क्वथनांक कम होता है क्योंकि वहां वायुमंडलीय दाब कम होता है। पहाड़ पर क्वथनांक कम होगा क्योंकि वहां वायुमंडलीय दाब कम होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोलरता की इकाई क्या होती है? अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है, मोलरता, मोललता, ये सब तो यूनिट से रिलेटेड आपको याद कर लेना है। मोलरता की इकाई होगी मोल प्रति लीटर। मोलरता की इकाई क्या होगी, मोल प्रति लीटर, याद रहे मेरे दोस्तों। फिर अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, मोललता की इकाई क्या होती है? तो ये चार ऑप्शन है आपके पास, मोल प्रति लीटर, मोल प्रति केजी, मोल प्रति ग्राम, मोल। तो इसका सही आंसर है मोल प्रति किग्रा, यानी मोल प्रति किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, अर्धपरागम्य झिल्ली से परासरण क्रिया में निकल पाते हैं। अर्धपरागम्य झिल्ली एक चाय छकना का काम करता है, छकने का काम करता है, इससे हमारा विलायक के अणु आर पार हो जाएगा। यानी अर्धपरागम्य झिल्ली, जिसको इंग्लिश में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन कहते हैं, शॉर्ट में एसपीएम कहते हैं, वो सिर्फ अपने से विलायक अणु को बहने देता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि छकना जो होता है हमारा, छकना से क्या बाहर आता है, तो विलायक के अणु, विलायक जिसको कहते हैं। समझ में आई रहा होगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, शुद्ध जल का पीएच मान होता है, ये तो बच्चा भी जानता है, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। अगर यहाँ अम्लीय विलयन का पीएच मान पूछता तो सात से कम होता, क्षारीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता, और यहाँ शुद्ध जल का पीएच मान पूछा है तो क्या होगा, सात होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित विलयन में किसका क्वथनांक अधिक होगा? इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। अगर इस तरह का क्वेश्चन होगा तो यहाँ वांट हॉफ फैक्टर यानी आई का मान निकालिएगा, जिसका आई का मान अधिक होगा उसका ये आंसर अधिक होगा। NaOH है, NaOH में Na एक होगा, OH एक होगा तो दो हो गया। Na2SO4 में दो एक तीन हो जाएगा। NH4NO3 में यहाँ आई का मान दो होगा, KNO3 में दो होगा, तो इसका सही आंसर होगा बी, क्योंकि N A two S O four में आई का मान तीन होगा, जिसका आई का मान तीन होगा उसका क्वथनांक भी अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, आपका ये मोल प्रभाज की इकाई होती है, मोल प्रभाज की कोई इकाई नहीं होती है, तो हमारा आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। समझ में आ रहा है? जल्दी से आप पूरा वीडियो को देखिए, मजा आने वाला है, लास्ट तक देखिए, लास्ट में आपको एक महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा। चलिए आगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन त्रिभास्मीय अम्ल है? ये कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। त्रिभास्मीय अम्ल है, द्विभास्मीय अम्ल है, एक भास्मीय अम्ल है, जिसकी क्षारकता एक होगी एक भास्मीय, क्षारकता दो होगी द्विभास्मिक, और जिसकी क्षारकता तीन होगी त्रिभास्मिक होगा। तो इसका सही आंसर होगा S three P O four, क्योंकि S three P O four की क्षारकता तीन है इसलिए इसके त्रिभस्मीय अम्ल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कंप्यूटर महाराज आपके स्क्रीन पर दिखा रहा है, निम्नलिखित में किसका हिमांक अवनमन अधिकतम होगा? यहां भी उसी तरह के क्वेश्चन है, यहां भी आई का मान अधिक होगा, वही हमारा आंसर होगा। तो इसका के टू एस ओ फोर हो जाएगा, क्योंकि के दो टूट रहा है, सल्फेट एक टूट रहा है, तो दो एक तीन होगा, तो हमारा सही आंसर है के टू एस ओ फोर, जिसका आई का मान अधिक होगा उसका हिमांक अवनमन भी अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाइए कंप्यूटर महाराज, विलयन का मोल प्रभाज होता है, तो विलयन का मोल प्रभाज हम आपको पहले भी बताए थे, एक होता है विलायक और विलय को जोड़ने के बाद विलयन आता है, दोनों को जोड़िएगा तो विलयन का मोल प्रभाज होता है एक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में कौन सा अनुसंग गुणधर्म नहीं है? इस तरह के क्वेश्चन, कौन सा अनुसंग गुणधर्म है या कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते, पूछे जाएंगे। तो आप कहिएगा इनमें से कौन अनुसंग गुणधर्म नहीं है, तो आंसर होगा प्रकाशीय क्रियाशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, ग्लूकोज का वांट ऑफ गुणक होता है, ग्लूकोज रहे, सुक्रोज रहे, यूरिया रहे, सब के लिए आई का मान वन होता है, यानी वांट ऑफ गुणक का मान होता, वन होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा एक। चलिए फिर है ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान क्या होगा? अगर आणविक द्रव्यमान से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान होगा 180 ग्राम। इसी तरह और कोई किसी का भी आणविक द्रव्यमान निकालना पूछेगा तो आपको परमाणु द्रव्यमान याद रहेगा, सबको जोड़ दीजिएगा आपको आ जाएगा। तो ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? 180 ग्राम। वही अगर चीनी का पूछेगा 342 ग्राम, यूरिया का पूछेगा 60 ग्राम। ग्लूकोज का कितना? 180 ग्राम। चलिए दोस्तों, अगर आपको अच्छी लग रही है जल्दी से शेयर करें और हमारे चैनल में आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, घंटी बजा दें ताकि अगला वीडियो जो अपलोड होगा वो आपको जल्दी पहुंचेगा, सबसे पहले आप ही को पहुंचेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, देखिए एवोगाड्रो संख्या होती है, एवोगाड्रो संख्या जो होती है six point zero two two into ten to the power twenty three. जल्दीबाजी में बहुत सारे स्टूडेंट क्या होता है कि गलती मार देते हैं, इसलिए एवोगाड्रो संख्या आप याद रखिएगा six point zero two two into ten to the power twenty three होता है। इसी को एक मोल कहा जाता है, इसी को क्या कहा जाता है? एक मोल। एक मोल बोले या एवोगाड्रो संख्या बोले तो six point zero two two into ten to the power twenty three होगा आंसर दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, सामान्य ताप एवं दाब पर एक मोल गैस का आयतन होता है। सामान्य ताप एवं दाब पर एक मोल गैस का आयतन होता है बाईस दशमलव चार लीटर। अगर आपको एसटीपी या एनटीपी दिया जाए या हिंदी में लिखा रहे सामान्य ताप एवं दाब या मानक ताप एवं दाब, दुनिया का कोई भी गैस हो, अगर वह एक मोल है उसका आयतन होगा बाईस पॉइंट चार लीटर। अगला क्वेश्चन आपके लिए, निम्न में से कौन ताप पर निर्भर करता है? तो आप याद रखिएगा ताप पर निर्भर करने वाला दो है, एक मोलरता है, एक नॉर्मलता है। तो यहाँ आंसर हमारा क्या हो जाएगा? मोलरता। ताप पर निर्भर करेगा मोलरता। अगला क्वेश्चन आपके लिए, यदि चार ग्राम NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड 500 मिलीग्राम विलयन में घुला हुआ है तो मोलरता मोलरता क्या होगी? फिर से पढ़ता हूँ क्वेश्चन को, सुनिएगा। यदि चार ग्राम NaOH 500 ml विलयन में घुला हुआ तो मोलरता क्या होगी? तो मोलरता का इकाई होता है दिया गया द्रव्यमान विलय का बटे उसका आणविक द्रव्यमान, यानी कि हम बताए थे m बराबर डब्ल्यू ए गुना एक हजार बटे एम ए गुना बी भी है ना भाई। तो इसमें आप लगोगे चार गुना एक हजार बटे एन ओ एच का द्रव्यमान होगा चालीस, तो देखिए कट जाएगा पाँच सौ दूना एक, दो बार में कट जाएगा, और ये चार धन चालीस, दो बटे दस होगा, एक बटे पाँच का आंसर होगा, सही आंसर होगा जीरो पॉइंट टू। तो न्यूमेरिकल टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी परीक्षा ही अच्छे से जाए यही कामना के साथ मैं आज की क्लास को ये समाप्त करता हूं। अगली चैप्टर की महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए या वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देखने के लिए हमें फॉलो करें, और फॉलो कोई भी सोशल साइट हो, फेसबुक हो, इंस्टा हो या ट्विटर हो या आप टेलीग्राम हो, उस पर सर्च करेंगे, यूट्यूब पर सर्च करेंगे chemistry point Purnia. धन्यवाद। तो ये बहुत बख्श।